बाज़ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन्हें जोड़ते जोड़ते इंसान खुद टूट जाता है।
बाज़ रिश्ते ऐसे होते हैं जिन्हें जोड़ते जोड़ते इंसान खुद टूट जाता है।
समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी होता है, लिहाजा वक्त ज़ाया करना बेवकूफ़ी है।
समझदार के लिए इशारा ही काफ़ी होता है, लिहाजा वक्त ज़ाया करना बेवकूफ़ी है। अच्छी आदत की मालका औरत फ़कीर के घर भी हो तो उसे बादशाह बना देती है। सब्र की दो सूरतें हैं, जो ना पसंद हो उस पर बर्दाश्त करना और जो पसंद हो उसका इंतज़ार करना। हम ऐसे मुनाफिक लोग हैं, किसी की तकलीफ़ को उसके गुनाहों की सज़ा समझते हैं और अपनी तकलीफ़ को आजमाइश।
हम ऐसे मुनाफिक लोग हैं, किसी की तकलीफ़ को उसके गुनाहों की सज़ा समझते हैं और अपनी तकलीफ़ को आजमाइश।
हर इंसान के अंदर दो भेड़िए होते हैं, एक अच्छाई का दूसरा बुराई का।
हर इंसान के अंदर दो भेड़िए होते हैं, एक अच्छाई का दूसरा बुराई का।
गालिब वही रहता है जिसे हम खिलाते पिलाते हैं।
गालिब वही रहता है जिसे हम खिलाते पिलाते हैं।
तीन बातों पर खामोशी अख्तियार कर लो, वो शख्स आपकी कदर करेगा। सबसे पहले उस शख्स से शिकायतें करना छोड़ दो। किसी से हर छोटी छोटी बात पर माफ़ी मांगना छोड़ दो। किसी को अपनी वफादारी का इतना यकीन मत दिलाओ कि वो बगैर डर के आपको कुछ भी कहे।
ज़बानों के पीछे मत चलो, कोई तुम्हें ऐसी कहानी नहीं बताएगा जिसमें वो खुद गद्दार हो। इज़्ज़त औरत को दिए जाने वाले तोहफ़ों में से सबसे कीमती और नायाब तोहफ़ा है, मगर इतना कीमती और नायाब तोहफ़ा देना हर मर्द के बस की बात नहीं। किसी लड़के ने अपने बाप से सवाल किया, मर्द को कैसे पता चलेगा कि वो दुरुस्त है या गलत, क्योंकि कोई भी खुद को गलत नहीं समझता। बाप ने जवाब दिया, जब तुम्हें लगे कि तुम्हारी बहन या बेटी को तुम्हारे जैसा मर्द मिले तो समझना तुम दुरुस्त हो, वरना खुद को सुधार लो। ज़िंदगी में ऐसा शख्स ज़रूर होना चाहिए जो हाल पूछे तो सच बताया जा सके। कभी कभी ज़िंदा होने के बावजूद हमारे अंदर की ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। लोग हमेशा हमारी ज़िंदगी का एक सिफ़ा पढ़कर पूरी किताब खुद से लिख लेते हैं। बुज़ुर्ग कहते हैं, ताल्लुक़ में मसाइल का आना ताल्लुक़ की ताकत का इम्तहान है, क्योंकि मसाइल आने के बाद या तो ताल्लुक़ पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाता है या टूट जाता है। जब आप किसी से रूठ कर नफ़रत से बात करो और फिर भी वो उसका जवाब मोहब्बत से दे तो समझ जाना कि वो आपको खुद से ज़्यादा प्यार करता है। इंसान हर चीज़ भूल सकता है सिवाय अपनी बेकदरी के, और वो भी किसी ऐसे शख्स से जिससे बेपनाह मोहब्बत हो। अपनी बेटी की शादी जाहलों और बदतमीज़ों से मत करें, खुदा की कसम उस लड़की को मारने की ज़रूरत नहीं पड़ती, थोड़े अरसे में वो खुद ही मर जाती है। बाहर की तमाम रंगीनियाँ अंदर की एक उदासी का मदावा नहीं कर सकती। साथ निभाने का हुनर ताले से सीखें, टूट जाएगा मगर अपनी चाबी नहीं बदलेगा।
कोई आपकी तरफ ना देखे तो मजबूर ना करें, ये दुनिया आपके मुखलिस जज्बात को आपके मुंह पर मारने की माहिर है, इसलिए अपने आप के साथ खुश रहना सीखें। अपने जज्बात को अपने अंदर रखना सीखें। कोई तवज्जो ना दे तो तवज्जो की भीख ना मांगें। कोई बात ना करे तो दस कदम पीछे हट जाएं। आंखों में आंसू लेकर मुझे घूरता ही रहा वो आईने में खड़ा शख्स, परेशान बहुत था। मर जाएगी यकतरफ़ा मोहब्बत भी किसी दिन, कब तक कोई सहराओं को सैराब करता है। मर्द कामिल तो वही है जो दुश्मन को दोस्त बना सके, अकल से बेहतर हमारा कोई रफ़ीक नहीं। शैतान सबसे पहले इंसानी शर्म हया पर ज़रब लगाता है ताकि बेहया होकर वो आसानी से गुनाह कर सके। एक अंधा दूसरे अंधे की क़यादत करेगा तो दोनों गार में गिरेंगे। अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होकर माफ़ी मांगने पर अल्लाह ताला माफ़ फरमाते हैं। एक वक्त ऐसा भी आता है इंसान को अपने मुखलिस होने पर रोना आता है। मजबूत रहो, ज़िंदगी कमज़ोर लोगों को कबूल नहीं करती। तल्ख हकीकत, चार बीवियों पर राज़ी लोग चार बेटियों पर रोने लगते हैं। Jab Insaan Bilkul Khamosh Ho Jaye Apne Haq Ke Leay Bhi Na Bole To Samjh Lo Ke Woh अपने अंदर बहुत कुछ दफन कर चुका है। खुद को बदकिस्मत मत समझो, क्योंकि नाकामी के बाद कामयाबी का दरवाज़ा खुलता है जिसे तुम तवज्जो दिए बगैर बंद कर देते हो, इस डर से कि कहीं फिर नाकामी का मुंह ना देखना पड़े। खुदा के नज़दीक किसी इंसान की इज़्ज़त जितनी ज़्यादा होती जाती है, उसका इम्तिहान भी उस कदर सख्त होता चला जाता।